औरिसा कीचे निन हिंदी में आप सबको बहुत बहुत स्वागत है आज मैं आपके लिए वेजिटेबुल पलाव का रेसिपी लेकर आया हूँ जो कि मैं कड़ाई में बनाया हूँ और ये कड़ाई में भी बहुत सिंपुल वे में और बहुत काम टाइम के अंदर बन जाता है मैं इसमें प्याज का यूज नहीं किया हूँ आप चाहे तो इसमें प्याज भी डाल सकते हैं देखते हैं इस रेसिपी के लिए हमको क्या-क्या इंगिन्स चाहिए लिए मैं यहाँ पर एक बावल बासमाते राइस लिया हूँ और जिस बावल में में राइस लिया हूँ उ यहां पर फ्रोजन माटर यूज किया हूं और खड़े मासले में हमको चाहिए एक तो तेज पता थोड़ा सचीरा तो डाल चिनी चुटाई लेची बड़ाई लाइची जाबीत्री दो लंग और गुलमरीच और फ्राइ करने के लिए ऑईल तो पहले में यहां पर चाबुल को अच्छे से 3-4 वर अच्छे से धोलूंगा और उसके बाद जब मैं वेज़ीटेबल को फ्राइब करोंगा तब तक उसको बिगव के चोड़ दूँगा तो भीगव के चोड़ दोंगा तक इसको तीन से चार वर अच्छेसे दो लिया हम और इसको इसे चोड़ों देते हैं और कडाई गरम कर लेते हैं देखिए यहां पर कड़ाई गरम हो गया है मैं यहां पर थोड़ा सा तेल डाल देता हूँ पहले हम इस पानिर को थोड़ा सा फ्राय कर लेंगे यहां पर निकाल लेता हूँ और उसके बाद काजू को फ्रय कर लूंगा एक मिन पार ये बार के ये बाद अगरम घर लूजरे अदया मसाले वा एक मिनट के बाद मसाला अगरम दोगा हो वा नां आखास। और एक से दो मिन्ट के लिए फ्राइ कर लेता हूं क्योंकि फुल को भी पकना के लिए थोड़ टाइम लेता है और उसके बाद मैं गाजर आलू और बींस को भी डाल देता हूं मैं यहां पर आलू का इस्तेमल क्या हूं आप चाहे तो इसको ना भी कर सकते हैं या अपसना ले और सारे बेज़ेबल्स को मिला के एक से दो मिन्ट के लिए कवर कर लेता हूं दिखिए एक से दो मिन्ट हो गया है हम इसको कवर निकालके उसको मिला लेता हूं और उसको फिर से कवर कर लेता हूं और ग्यास को स्लो करके पांट से साथ मिन्ट के लिए छोड़ देता हूं चावल उसके बाद कवर निकालके यहां पर फ्रोजन माटर और फ्राइक हुआ हुआ पानीर और फ्राय के आहुआ काजु को भी डाल देता हुआ और शारे चीज़ को अच्यалा के फिर से एक मिन के लिए कवर करखे छोड़ देता हुँ दिखिए एक मिंद के बाद हमें कबर खटाकर फिर से इसको मिला रहा हल। और द gap रखा हुआ चावल को इसके डाल रहा हूँ grasp और चावल को वेजितेब ल्में अच्छे से मिल रहा हूँ जैसे की चावल वेजितेबल्स में अच्छे से मिल जाए गौाल बचेबल का मेजरमेंट का मेजरमेंट चावल और उसके बाद इसको अच्छे से मिला करेंगे और उसके बाद इसको अच्छे से मिला के ग्यास को च प्वर कर के च्ट के थोड़ेंगे और उसको बीजमीज में खोलना नहीं है देखिए यहां पर आट से दास मिनिट हो गया है अब हम कावर को खोल के देख लेते हैं या अच्छे से बॉयल हुआ है या नहीं इसलिए मैं इसके अंदर एक टुक नाइफ को डाल रहा हूं देखिए इसमें कुछ भी गिला नहीं ल अनल रहा है क्या क compound कि वहले षसी को गवारश को करणा नहीं गवार्णी के और आटुनाइए जैसे कि नेचावल ज्यादा नारम ह आटकना हों और मैं यहां पर एक लागा हम निकल रहा हूं देखिए minimize द्रिशिय्य नहीं चिता है और है यह लग्या हो गया है मैं इसको सार है इसको आप गहर पर जरू बना के ट्राय किजिएगा और आपका एक्सपेंस मेरे साथ सेयर करेगा अगर आपके रेसीप अच्छा लगा मेरी चैनल को सब्सक्राइब कर जाएगा और इस वीडियो को कमेंट लाइक एंड सेयर जरू किजिएगा थैंक्यू